चानक्यनेदी पाच्वाध्याई ब्राम्मन को अगनी की पुजा करनी चाहिए, दूसरे लोगों को ब्राम्मन की पुजा करनी चाहिए, पद्नी को पती की पुजा करनी चाहिए, तथा दोपहर के भुजन के लिए जो अतिती आए उसकी सभी को पुजा करनी चाहिए, सोने की परक उसे घिस कर, काट कर, गरम करके और पीट कर की जाती है उसी तरह व्यक्ति का परिक्षन वह कितना त्याक करता है उसका अचरन कैसा है? उसमें गुन कौन से है? और उसका व्यवहार कैसा है? इससे होता है यदि आप पर मुसिबत आती नहीं है तो उससे सावधान रहें लेकिन यदि मुसिबत आ जाती है तो किसी भी तरव उससे छुटकारा पाए अनेक व्यक्ति जो एक घर्ब से ही पैदा हुए है या एक ही नक्षत्र में पैदा हुए है वे एक से नहीं रहते उसी प्रकार जैसे बेर के जाड़ के सभी बेर एक से नहीं रहते वह व्यक्ति जिसके हाथ स्वच्च है कारेले में काम नहीं करना चाहता जिसने अपनी कामना को खत्म कर दिया वह शारीरिक शुंगार नहीं करता जो आधा पड़ा हुआ वेक्ति हैं वो मीठे बोल नहीं बोल सकता जो सीधी बात करता है वो दोका नहीं दे सकता मूड लोग बुद्धिमानों से इर्शा करते हैं गलत मार्ग पर चलने वाथ पवित्रस्त्री से इर्शा करती है बजसुरत औरत खूपसुरत औरत से इर्शा करती हैं खाली बेटने से अभ्यास का नाश होता है दूसरों को देखभाल करने के लिए देने से पैसा नश्ट हो जाता है गलत धंग से बुवाई करने वाला किसान अपने बीचों का नाश करता है यदि सेना पती नहीं है तो सेना का नाश होता है अरजित विद्या अभ्यास से सुरक्षित रहती है घर की इज़त अच्छे व्यवाहर से सुरक्षित रहती है अच्छे गुन से इज़तदार अदमी को मान मिलता है किसी भी व्यक्ति का गुस्सा उसकी आखों में दिखता है धर्म की रक्षा पैसे से होती है न्यान की रक्षा जम कर आजमाने से होती है राजा से रक्षा उसकी बात मानने से होती है घर की रक्षा एक दक्षक रुहिनी से होती है जो वैदिक न्यान की निंदा करते हैं, शास्र सम्मत शिवन शैलिक की मजाक उड़ाते हैं, शान्ती पुर्वस्वभाओं के लोगों की मजाक उड़ाते हैं, बिना किसी आवश्रक्ता के उन्हें दुख ब्राप्त होते हैं दान गरीबी को खत्म करता है, अच्छा चरन दुख को मिटाता है, विवेक अध्यान को नश्ट करता है, जानकारी भाईक को समाप्त करती है वासना के समान दुख कर कोई रोग नहीं, मोह के समान शत्रू नहीं, क्रोध के समान अगनी नहीं, स्वरुप ज्यान के समान कोई बोध नहीं व्यक्ति अकेले ही पैदा होता है, अकेले ही मरता है, अपने कर्मों के शुप अशुप परिणाम अकेले ही भोगता है, अकेले ही नरक में जाता है या सदगती प्राप्त करता है जिसने अपने स्वरूप को जान लिया उसके लिए स्वर्गतोतिन के समान है एक पराक्रमी युद्धा अपने जीवन को तुछ मानता है जिसने अपनी कामना को जीत लिया उसके लिए स्री भोग का विशय नहीं उसके लिए संपूर्ण ब्रह्मान तुच्छ है, जिसके मन में कोई आसकती नहीं जब आप सपर पर जाते हो, तो विद्यार्जन ही आपका मित्र है घर में पत्नी मित्र है, बिमार होने पर दवा मित्र है अर जित पुन्य मृत्यू के बाद एक मात्र मित्र है समुद्र में होने वाली वर्षा व्यर्थ है, जिसका पेट भरा हुआ है उसके लिए अन्न व्यर्थ है पैसे वाले आदमी के लिए भेट वस्तु का कोई अर्थ नहीं दिन के समय जलता दिया व्यर्थ है वर्षा के जल के समान कोई जल नहीं खुद की शक्ती के समान कोई शक्ती नहीं, नेत्र जोती के समान कोई प्रकाश नहीं, अन्न से बढ़कर कोई सम्पत्ती नहीं निर्धन को धन की कामना, पशु को वानी की कामना, लोगों को स्वर्ग की कामना, देव लोगों को मुक्ती की कामना शक्ती से इस दुनिया को धारन करती है, सत्य की शक्ती से ही सूर्य प्रकाश मान है, हवाय चलती है, सही में सब कुछ सत्य पर अश्रित है लक्षमी जो संपत्ति की देवता है वह चंचला है हमारी श्वास भी चंचला है हम कितना समय जेंगे इसका कोई ठिकाना नहीं हम कहा रहेंगे यह भी पक्का नहीं कोई बात यहाँ पर पक्की है तो यह है कि हमारा अरजित पुन्य कितना है आद्मियों में नाई सबसे धूरत है, गववां पक्षियों में धूरत है, लोमडी प्रानियों में धूरत है, औरतों में लंपट औरत सबसे धूरत है इस सब आपके पिता है, जिसने आपको जन दिया, जिसने आपका यदनो पवित संसकार किया, जिसने आपको पढ़ाया, जिसने आपको भुजन दिया, जिसने आपको भैपूर्ण परस्तितियों में बचाया जिसने आपको भयपूर्ण परस्तितियों में बचाया इन सब को अपनी माता समझे राजा की पत्नी, गुरु की पत्नी, मित्र की पत्नी, पत्नी की मा और आप की मा लाइक और सब्सक्राइब चैनल नमस्कार